अस्सलाम वालेकुम, welcome my channel Khushnuma hai jaha. आज मैं कबाब की रेसिपी बताने जा रही हूँ, veg kabab की, जो कि बना हुआ है सोया न्यूट्रेला से, सोया चंक से, जो बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है। पहले रेसिपी देख लेंगे। सबसे पहले एक प्रेशर कुकर ले लेंगे, जिसमें हमें चने की दाल ले लेंगे, जिसे मैंने वन बाउल से थोड़ा सा कम लिया, जिसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया। थोड़ी देर पहले मैंने आधा या एक घंटे तक भिगो दिया था, जिससे ये बहुत सॉफ्ट हो गया था। वो ले लेंगे, अच्छे से वॉश करने के बाद वो ऐड कर लेंगे। फिर इसमें कुछ खड़े मसाले हैं, लाल मिर्च, tejpatta है, दालचीनी है, ज़ीरा है, बड़ी इलायची है, ये सब डाल देंगे। और मैंने black pepper ले लिया है, इसका पाउडर मैंने यूज़ किया है, जिससे ईज़िली ये ग्राइंड में हेल्प करेगा, इसलिए मैंने इसको पाउडर में यूज़ किया है। फिर कुछ अदरक लहसुन ले लेंगे, इस तरीके से वो भी ऐड कर लेंगे। और फिर मैंने ये सोया चंक ले लिया है, वो भी डाल देंगे। मैंने दो पाउच डाला है। और पानी हमें इसमें ऐड कर लेना है। मैंने डेढ़ गिलास तक इसमें पानी को ऐड किया हुआ है। ये देखिए, इस तरीके से हम पानी डाल देंगे। फिर नमक ऐड कर लेंगे। नमक की क्वांटिटी मैंने हाफ़ स्पून लिया है, फिर बाद में कम ज़्यादा होगा तो फिर हम डाल सकते हैं, बट अभी हम हाफ़ स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा लिया है। अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर प्रेशर लगा देंगे। एक और दो प्रेशर आने के बाद फिर हम स्लो फ्लेम कर देंगे। स्लो फ्लेम के बाद फिर हम इसे चेक कर लेंगे। ये देखिए, दस मिनट से बीस मिनट तक हम स्लो फ्लेम में रख सकते हैं। उसके बाद इस तरीके से हो जाएगा। पानी होगा तो बाद में रिड्यूस कर दीजिएगा, नहीं होगा तो इस तरीके से हमें ड्राई करना है। देखिए, चने की दाल और सोया चंक भी बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, चने की दाल भी अच्छे से हो गया है। देखिए, पानी ज़रा सा भी नहीं है और पानी होना भी नहीं चाहिए। ये देखिए, इतने अच्छे से ये सॉफ्ट हो गया है, इस तरीके से हमें चाहिए। अब उसे हम ठंडे होने के लिए साइड में रखेंगे। फिर एक चॉपर ले लेंगे, जिसमें हम चॉप कर लेंगे। कुछ धनिया ले लेंगे, हरी मिर्च ले लेंगे और पुदीना डाल देंगे। इसे अच्छे से पहले हम चॉप कर लेंगे। फिर इसके बाद हम इसमें प्याज को ऐड करेंगे। इस तरीके से मैंने दो प्याज लिया है मीडियम साइज़ की, वो भी डाल देंगे। अच्छे से चॉप कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हो जाएगा।
इतना ही हमें चाहिए। अच्छे से इसे हम दूसरे बॉल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये बहुत ही अच्छे से चॉप हो गया। हमें इसी तरीके से चाहिए। बहुत ही अच्छे से स्मेल आ रही है इसमें पुदीने की। और दूसरी तरफ हमारा चने की दाल को भी मैंने ग्राइंड कर लिया था। इस तरीके से ठंडा होने के बाद ग्राइंड करेंगे तो बहुत अच्छे से ग्राइंड हो जाएगा। और ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये एकदम ड्राई बन के तैयार हो गया। इसी तरीके से हमें चाहिए था। ये देखिए बहुत ही अच्छे से ग्राइंड होके तैयार हो गया। अब इसमें हम ऐड कर लेंगे चॉप किए हुए पुदीना, धनिया, प्याज, हरी मिर्च वो डाल देंगे। सबकी क्वांटिटी अपने हिसाब से कम ज़्यादा आप कर सकते हो। प्याज की क्वांटिटी ज़्यादा रख सकते हो, पुदीने की स्मेल अच्छी लगती है तो वो भी ऐड कर सकते हो। फिर मैंने हाफ स्पून तक इसमें garm masala को ऐड किया हुआ है और फिर इसमें इसको फिर मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिक्स कर लेंगे। मैंने थोड़ा सा ऐड किया है इसमें फिर लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि मुझे तीखा कम लग रहा था इसलिए मैंने ऐड कर लिया लाल मिर्च पाउडर। और नमक भी कम लग रहा था तो वो भी डाल देंगे लास्ट में। आप टेस्ट कर लीजिएगा, फिर हिसाब से मिर्च और नमक बाद में भी ऐड कर सकते हैं। अब इसे हम टिक्की का शेप दे देंगे। आपको किस हिसाब से छोटा बड़ा टिक्की चाहिए उस हिसाब से आप इसे शेप दे सकते हैं। और थोड़ा सा हाथ में पानी इस तरीके से लगा लेंगे कि बैटर आपके हाथ में चिपके नहीं। और छोटे छोटे पोर्शन लेके हम इसे शेप दे देंगे, ईज़िली बन जाएगा, इसमें ज़्यादा मेहनत का बात नहीं है। ये देखिए इस तरीके से हम बना लेंगे सभी को। सभी को इसी तरीके से हम बना लेंगे। मैंने वेज टिक्की बनाया है तो बहुत ही इजी तरीके से और सिंपल तरीके से, और सोया चंक का है तो बहुत ही सिंपल है, हेल्दी भी है। अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। डीप फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है, कम ऑयल में बहुत ही अच्छा इसे फ्राई कर लेंगे, सेक लेंगे अच्छे से। ये देखिए इस तरीके से एक साथ हम छः या सात आठ तक तो अच्छे से इसको हम अच्छे से सेक लेंगे। और कम ऑयल में जितना भी आपको ऑयल ऑयल पसंद है उस हिसाब से ऑयल डाल के अच्छे से मीडियम हीट पे हाई टू लो फ्लेम करते हुए हम इसे इस तरीके से हम अलट पलट के दोनों साइड गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। और लो फ्लेम रखेंगे तो बहुत अच्छे से ये फ्राई हो जाएगा और एकदम अच्छे से अंदर तक अच्छे से फ्राई हो जाएगा। ये देखिए कलर बहुत ही अच्छा आया है और वेज है ये, नॉन वेज नहीं है, वेज है। सिंपल तरीके से आप पराठे के साथ या दाल चावल के साथ किसी के साथ भी सर्व करिए। ऐसे स्नैक के तौर पे आप इसे बना के चटनी के साथ सर्व करिए तो बहुत ही टेस्टी लगता है। सिंपल सी रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी है। बनाने के ज़्यादा झंझट नहीं, ingredients भी एकदम सिंपल सी इजी से है, मेथड बहुत ही आसान है। हमेशा की तरह ज़रूर बनाइएगा और मेरे चैनल को शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर शेयर करिएगा। ingredients डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। अल्लाह हाफिज़।